Hello friends, today we are going to discuss on necrosis, uh, which is one of the pathway for the cell death. तो दोस्तों necrosis एक तरह की सेल डेथ है, राइट। दोस्तों कोई भी सेल आपकी डेथ होती है किसी भी सेल की, क्लियर, तो वो दो तरह से हो सकती है, या तो necrosis के थ्रू या फिर एपोप्टोसिस। इसको एपोटोसिस भी आप बोल सकते हैं, पी साइलेंट करके, या एपोप्टोसिस आप बोल सकते हैं, क्लियर। तो सेल डेथ आपकी ये दो पाथवे फॉलो करता है, या तो necrosis के थ्रू होती है या फिर एपोप्टोसिस के थ्रू होती है, क्लियर। हालाँकि इन दोनों में बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, क्लियर। डिफरेंसेस क्या है कि necrosis आपकी, necrosis is always pathological, it is always pathological, but apoptosis can be physiological as well as pathological, physiological as well as pathological, clear. एक तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्लियर। necrosis आपकी हमेशा पैथोलॉजिकल होगी और एपोप्टोसिस आपकी फिजियोलॉजिकल हो सकती है। फिजियोलॉजिकल जैसे अगर हम बोलें कि कोई भी डेवलपमेंटल जो प्रोसेसेस हो रही हैं, एम्ब्रियोनिक लाइफ में बहुत सारे डेवलपमेंट्स होते हैं। जैसे अगर हम बोलें कि एम्ब्रियोनिक लाइफ में जो आपकी ये फिंगर्स होती हैं वो इस तरह से चिपकी होती हैं एक दूसरे से, क्लियर, इनिशियली। लेकिन धीरे धीरे फिर क्या होता है, जो ये वेब टिश्यूज होती हैं, ये आपके वेब्स हैं, फिंगर वेब्स, क्लियर, जो ये वेब टिश्यू जिनके थ्रू ये फिंगर्स आपके चिपके रहते हैं, तो ये जो वेब टिश्यूज हैं ये धीरे धीरे आपकी डिसरप्ट होनी शुरू हो जाती हैं, इनकी डेथ होनी शुरू हो जाती है, क्लियर, और ये फिंगर्स आपके सेपरेट हो जाते हैं, क्लियर। तो ये एक तरह का फिजियोलॉजिकल आपकी सेल डेथ हो गई, तो जिसे हम एपोप्टोसिस कहते हैं, राइट। और necrosis हमेशा आपकी पैथोलॉजिकल होती है, किसी ना किसी पैथोजन की वजह से ये होती है, right, it may be bacterial और वायरल, क्लियर।
तो दोस्तों necrosis को सिंपली हम कैसे आपको समझाएं कि सपोज ये समझिए कि कोई चीज़ को आप डिस्ट्रॉय करने जा रहे हैं, ठीक है। सपोज किसी मोबाइल फ़ोन को या किसी बॉल पेन को आप तोड़ने जा रहे हैं, तो आप, आप उसको ब्रेक कर रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। तो उस ब्रेकिंग के दौरान आप उसको पूरी तरह डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। उस, आ, उस प्रोसेस के दौरान जो भी उस चीज़ पे, जिस चीज़ को आप तोड़ने जा रहे हैं, उस पे जो जो भी चेंजेज आ रहे हैं, जो भी उसके मॉर्फोलॉजिकल चेंजेज आ रहे हैं, क्लियर, उसी को आप बोलते हैं necrosis, राइट। तो सपोज, सपोज एक सेल हम यहाँ पे लें, ये एक सेल है, बहुत खुश है ये सेल, ठीक है, सेल बहुत खुश है, तो ये सडनली इंजर्ड हो गई, ठीक है, ये इंजर्ड हुई, तो इसमें क्या चेंजेज आ रहे हैं देखिए, राइट, ये ऐसी हो गई। दूसरी स्टेज फिर आपकी क्या हो गई, ये ऐसी हो गई, ठीक है, और धीरे धीरे फिर ये क्या हो गई, पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो गई सेल, सेल डेथ हो गई, क्लियर। तो इस, इस पूरी प्रोसेस में सेल डेथ होने तक, स्टार्टिंग से एक ये हेल्दी सेल है, हेल्दी सेल से लेके यहाँ तक की प्रोसेस, इसकी डेथ होने की के बीच जितने भी इवेंट्स आए, जितने भी चेंजेज आए, the changes are called necrosis. इनको क्या बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, necrosis. तो necrosis को आप कैसे डिफाइन करेंगे, देखिए इधर लिखा हुआ है, necrosis is a series of morphological changes in a lethally injured cell, clear. तो इन, इन चेंजेज को, ठीक है, इस चेंजेज की सीरीज को, इनको क्या, इसी को क्या बोलते हैं, necrosis. तो necrosis सिर्फ एक सेल डेथ नहीं है, उसको आप कैसे डिफाइन करेंगे, it is series of morphological changes in a lethally injured cell. This is the proper definition of necrosis, right. तो आइए दोस्तों ये देखें कि ये चेंजेज होते किस वजह से, इन चेंजेज होने का कारण क्या है। दोस्तों कोई भी सेल आपकी अगर इंजर्ड होती है, सपोज ये आपकी इंजर्ड सेल है, राइट, ये आपकी इंजर्ड सेल है, क्लियर। तो इंजर्ड सेल में आ, ये इंजर्ड सेल आपकी नॉर्मल सेल की तरह फंक्शन नहीं करती है। मींस किसी भी सेल में आपको पता है, you already know कि उसमें क्या होता है, मेटाबॉलिक पाथवे होता है, जिसके थ्रू सेल आपका एनर्जी फॉर्मेशन करती है, मींस एटीपी फॉर्मेशन होता है, क्लियर? एटीपी फॉर्मेशन होता है जो नॉर्मल आपके मेटाबॉलिक पाथवे के थ्रू, जिसमें आपकी ग्लाइकोलिसिस है या क्रेब्स साइकिल है। क्लियर? और उस, उसके थ्रू फिर आपका एटीपी का प्रोडक्शन होता है और, और एनर्जी आपकी प्रोड्यूस होती है, राइट। तो इंजर्ड सेल, जो आपकी डैमेज सेल है, उसमें मेटाबॉलिक पाथवे प्रॉपरली नहीं होता है। क्लियर? तो इसमें क्या होगा, सपोज हम बोला कि ग्लूकोज ग्लाइकोलिसिस के थ्रू किसमें कन्वर्ट हो रहा है आपका, पायरुविक एसिड में, राइट। और फिर नॉर्मली ऐसा होता है, और ये pyruvic acid then undergo Krebs cycle, right, in presence of oxygen. Oxygen की प्रेजेंस में क्रेब्स साइकिल आपकी रन होती है और मैसिव एटीपीज का फॉर्मेशन होता है, नॉर्मली ऐसा होता है। लेकिन इंजर्ड सेल के केस में जितना भी एटीपी आपका स्टोर्ड है वो सब आपका यूटिलाइज हो गया होता है और फर्दर एटीपीज का फॉर्मेशन नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि ये जो पायरुविक एसिड है वो क्रेब्स साइकिल में नहीं जा पाता और ये पायरुविक एसिड आपका लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर? और वहाँ क्या बन जाता है आपका, एसिडिक एनवायरनमेंट बन जाता है। लैक्टिक एसिड के एक्यूमुलेशन से, ये जो लैक्टिक एसिड है इसका एक्सेसिव एक्यूमुलेशन हो जाता है, तो इसकी वजह से एनवायरनमेंट कैसा बन गया आपका, एसिडिक बन जाता है। क्लियर? तो this accumulation of lactic acid, या तो इस लैक्टिक एसिड के एक्यूमुलेशन से, न सिर्फ इस लैक्टिक एसिड के एक्यूमुलेशन से बल्कि इसके अलावा और भी बहुत सारे बायोकेमिकल चेंजेज आने से इनसाइड द सेल, सेल के अंदर और भी बहुत सारे क्या आते हैं, बायोकेमिकल चेंजेज आते हैं जो किसको लीड करते हैं, डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन। ये किसको लीड करते हैं, प्रोटीन डीनेचुरेशन को, प्रोटीन डीनेचुरेशन। क्लियर? तो प्रोटीन डीनेचुरेशन होने से इस सेल के स्ट्रक्चरल और इस, इस, इस सेल में स्ट्रक्चरल और फंक्शनल चेंजेज आ जाते हैं बहुत सारे। ठीक है, प्रोटीन डिनेचुरेशन होने से सेल में क्या होते हैं, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल चेंजेज आ जाते हैं, आ जाते हैं, जिसकी वजह से सेल पूरी तरह से नॉर्मली फंक्शन नहीं करती। क्लियर? तो एक तो इस चेंज, ये चेंज आने का एक रीजन क्या हो गया हमारे पास, डीनेचुरेशन ऑफ Denaturation of, uh, intracellular, intracellular proteins. Clear? एक तो बड़ा रीजन ये हो गया हमारे पास चेंजेस आने का, ठीक है। और दूसरा चेंज क्या है, अ, देखिए डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन आपके दो तरह के होते हैं, एक तो स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स और फंक्शनल प्रोटीन्स। इन दोनों प्रोटीन्स में का क्या हो जाता है, डीनेचुरेशन हो जाता है, जिसकी वजह से सेल में स्ट्रक्चरल और, अ, फंक्शनल चेंजेज आ जाते हैं, ठीक है। दूसरा रीजन क्या है दोस्तों, दूसरा रीजन है एंजाइमेटिक चेंजेज या you can say enzymatic digestion, enzymatic digestion. अब एंजाइमेटिक डाइजेशन का क्या मतलब है, देखिए सपोज ये आपकी इंजर्ड सेल है, तो इस सेल में आपके बहुत सारे लाइसोसोम्स हैं और इन लाइसोसोम्स में क्या है, लाइसोसोमल एंजाइम्स, लाइसोसोमल एंजाइम्स इनमें, क्लियर। तो जब भी ये सेल आपकी डैमेज हो रही है, मीन्स ये इंजर्ड सेल है, ये इंजर्ड सेल होने की वजह से ये आपका जो लाइसोसोम है ये भी क्या हो जाता है, ये आपका डिसरप्ट हो जाता है, डैमेज हो जाता है। तो डैमेज होने से ये क्या हो जाएगा, बर्स्ट हो जाएगा। ये एंजाइम भी आपका क्या हो जाता है, ये सॉरी लाइसोसोम्स भी आपके क्या हो जाते हैं, बर्स्ट हो जाते हैं। तो बर्स्ट होने से ये जो, अ, लाइसोसोमल एंजाइम्स हैं आपके वो बाहर रिलीज हो जाते हैं, क्लियर, बाहर रिलीज हो जाते हैं, क्लियर, जिसकी वजह से और भी चेंजेज आते हैं सेल के अंदर, क्लियर। इनको हम बोलते हैं, अ, डिसरप्टिव सेल्स, आप इनको बोल सकते हैं, क्लियर, अ, सॉरी, अ, डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स। ये जो एंजाइम्स, ये जो लाइसोसोमल एंजाइम्स रिलीज हो रहे हैं, इनको आप डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स बोल सकते हैं, क्लियर। तो ये क्या कर रहे हैं, इस सेल को डाइजेस्ट कर रहे हैं, क्लियर। तो इसी को आप बोलेंगे एंजाइमेटिक डाइजेशन। तो एक तो ये, एक तो डाइजेशन किसकी वजह से, इस सेल के खुद के एंजाइम्स की वजह से, क्लियर, खुद के एंजाइम की वजह से जो, जो डाइजेशन या जो लाइसिस या जो सेल, अ, डेथ हो रही है उसको हम बोलते हैं ऑटोलाइसिस, उसको क्या बोल देंगे, ऑटोलिसिस, क्लियर। दूसरा, दूसरा इसके अलावा ये नेक्रोटिक सेल कुछ न्यूट्रोफिल्स, मोनोसाइट्स, मैक्रोफेजेज या इसके अलावा अदर इंफ्लामेटरी सेल्स को इनवाइट करती हैं। क्लियर? सपोज, अ, ये आपका न्यूट्रोफिल, क्लियर, और, अ, this one, this one is, uh, this one is macrophage, right, and this one monocyte, clear. और इसके अलावा पैथोजन ऑल्सो, ठीक है, इसके अलावा इधर क्या और है, पैथोजन। सपोज ये आपका क्या है, बैक्टीरिया है, क्लियर। तो इन सब का भी क्या हो जाता है, डिपोजिशन हो जाता है उस नेक्रोटिक एरिया पे, उस नेक्रोटिक सेल के अराउंड, राइट। तो ये सब भी आपकी क्या करती हैं, डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स को रिलीज करती हैं। ये सब भी क्या करती हैं, डिस्ट्रक्टिव एंजाइम्स को रिलीज करेंगी, ठीक है, बैक्टीरिया ऑल्सो, क्लियर। तो ये, ये सेल आपकी और ज्यादा इंजर हो जाएगी, ठीक है। ये सब चीजें आपकी क्या लीड करेंगी, necrosis को लीड करेंगी, क्लियर। तो इसे हम क्या बोल देंगे, हेटेरोलाइसिस, क्लियर। तो एक तो ऑटोलाइसिस जिसमें खुद के एंजाइम्स की वजह से लाइसिस हुई, दूसरा हेट्रोलाइसिस जहां other cells, uh, neutrophils, macrophages, monocytes और बैक्टीरियल सेल उस सेल को क्या कर रही हैं, डैमेज कर रही हैं, क्लियर, उसको इंजर कर रही हैं, अ, उस प्रोसेस को हम बोलेंगे हेट्रोलिसिस, क्लियर। और थर्ड रीजन क्या है, एक और रीजन है third reason, that is disruption of plasma membrane, disruption of plasma membrane. तो तीसरा दोस्तों ये भी आपका हो सकता है कि ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सपोज ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये इसमें, इस पे क्या हो जाता है आपका, इसका डिसरप्शन हो जाता है, इसका ब्रेकडाउन हो जाता है। तो जिससे क्या होगा, अंदर का जितना भी सेलुलर मटेरियल है अलॉन्ग विद सेल ऑर्गेनेल्स, जितने भी आपके सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो सब आपके क्या हो जाते हैं, बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर एरिया में चले आते हैं, क्लियर। और जिससे, अ, और ज़्यादा आपकी सेल क्या हो जाती है, डैमेज हो जाती है, पूरी तरह से डैमेज हो जाती है, क्लियर। तो एक तो डीनेचुरेशन ऑफ इंट्रासेलुलर प्रोटीन्स की वजह से, ठीक है, ये चेंजेज आते हैं, मॉर्फोलॉजिकल चेंजेज सेल पे। दूसरा एंजाइमेटिक डाइजेशन की वजह से, राइट, और तीसरा disruption of plasma membrane, clear.
तो दोस्तों necrosis और एपोप्टोसिस में एक ये भी डिफरेंस है कि necrosis के केस में प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपके डिसरप्ट होती है, क्लियर, लेकिन एपोप्टोसिस में ऐसा नहीं होता। एपोप्टोसिस में ब्लेब्स बनते हैं, क्लियर, इस तरह के ब्लेब्स की फॉर्मेशन होती है, क्लियर, आप इसको ब्लिस्टरिंग भी बोल सकते हैं, क्लियर, इस तरह से ब्लेब्स बनते हैं। लेकिन necrosis के केस में जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन आपकी है वो क्या हो जाती है, डिसरप्ट हो जाती है, राइट। तो दोस्तों जब आपकी सेल necrosis हो जाती हैं, नेक्रोस, जो नेक्रोटिक सेल है उससे बहुत सारे आपके एंजाइम्स रिलीज होते हैं। वो एंजाइम्स आपके क्या करते हैं, वो एंजाइम्स आपके इन्फ्लामेटरी, अ, रिस्पॉन्स को एलिसिट करते हैं। There elicit, elicit inflammatory response, clear. अब देखिए इन्फ्लामेटरी, यहाँ पे वर्ड आया इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेशन की बात हो रही है, राइट। तो यहाँ पे भी एक डिफरेंस है necrosis और एपोप्टोसिस में कि, अ, necrosis के केस में इन्फ्लामेशन होता है, राइट, लेकिन एपोप्टोसिस के केस में, अ, ये इन्फ्लामेशन नहीं होता है, क्लियर। तो, अ, जब आपका इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स एलिसिट होता है, अ, तो बहुत सारा इन्फ्लामेशन होता है, पूरी उस एरिया में पूरा इन्फ्लामेशन होता है, राइट। तो जिसकी वजह से क्या होता है, उस, अ, नेक्रोटिक सेल के अराउंड जो भी आपकी ब्लड वेसल्स होती हैं उनका क्या हो जाता है, vasodilation, they undergo vasodilation, right. और वैसोडाइलेशन होने से क्या होगा दोस्तों, जो भी आपका माइक्रो सर्कुलेशन है उसके अराउंड, जो आपका माइक्रो सर्कुलेशन है मीन्स जो आपकी, अ, कैपिलरीज हैं उनकी परमिबिलिटी बढ़ जाती है, क्लियर, इंक्रीज्ड परमिबिलिटी, उनकी परमिबिलिटी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से, अ, जितने भी प-, बहुत सारे प्रोटीन्स हैं आपकी या एंटीबॉडीज हैं, डब्ल्यू बी सीज हैं, अ, राइट, वो क्या हो जाते हैं, लीक आउट हो जाते हैं, क्लियर, वो लीक आउट हो जाते हैं, अ, राइट, उन ब्लड वेसल से, अ, लीक आउट हो जाते हैं और वो क्या करते हैं, दे ईट नेक्रोटिक सेल्स, उस नेक्रोटिक सेल को वो क्या करते हैं, उसकी, उसका, उसकी ईटिंग शुरू करते हैं, क्लियर। और, और वो क्या रिलीज करती हैं, कुछ फैक्टर्स को रिलीज करती हैं, क्लियर। वो क्या करती हैं, कुछ, अ, फैक्टर्स को रिलीज करती हैं, जिसकी वजह से रिलीज फैक्टर्स, किस तरह के फैक्टर्स, ये फैक्टर क्या करते हैं आपके, उस लोकल एरिया में जितनी भी सेल्स हैं, क्लियर, उस उन लोकल सेल्स का प्रोलिफ्रेशन करती है, प्रोलिफ्रेशन ऑफ लोकल सेल्स। क्यों? क्योंकि उस नेक्रोटिक एरिया का की रिकवरी भी तो होनी है दोस्तों, राइट। वो ज्यादा समय तक नेक्रोस तो नहीं रह सकती, क्लियर। ये मानते हैं कि necrosis बहुत जल्दी रिकवर नहीं होती, राइट। ये एक क्या है, इरिवर्सिबल इंजरी है। ये आपको पता होना चाहिए कि necrosis क्या है, इरिवर्सिबल इंजरी है, क्लियर। तो टाइम लगता है, लंबा टाइम लगता है, लेकिन रिकवर होनी है वो एरिया, राइट। तो रिकवर कैसे होगी? लोकल सेल्स आपकी प्रोलिफरेट होंगी और उस एरिया में आपका क्या बन जाएगा, स्कार फॉर्मेशन हो जाएगा, स्कार फॉर्मेशन, राइट, जिसको आप एक, एक लेयर सी बन जाती है, राइट, एक ब्लैक लेयर सी बन जाती है, राइट। या आप कह सकते हैं कि निशान रह जाता है उस, उस जगह पे, घाव का क्या रह, एक घाव रह जाता है, ठीक है। उस इंजर्ड जगह पे क्या रह जाता है, एक घाव रह जाता है, जिसको हम स्कार बोलते हैं, राइट। ये कोलेजन प्रोटीन्स का बनता है, क्लियर। तो दोस्तों this is all about necrosis, right. अब इसकी, ये कितने टाइप्स का है हम नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, क्लियर। तो इस वीडियो से आप बहुत सारे, जब हम नेक्स्ट टॉपिक एपोप्टोसिस डिस्कस करेंगे तो आप इन necrosis और एपोप्टोसिस में जो डिफरेंसेस हैं वो आप खुद इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो कुछ डिफरेंसेस को तो हमने पॉइंट आउट किया है, राइट। इसके अलावा और भी बहुत सारे डिफरेंसेस हैं जिनको आप पॉइंट आउट कर सकते हैं, क्लियर। जैसे एक डिफरेंस और ये है कि necrosis आपकी एक बड़ी एरिया में होती है, right. Necrosis involves group of cells, but apoptosis occurs along a single cell, within a single cell और small cluster of cells, clear. और ये एक बड़ा डिफरेंस हमने आपको पहले ही बता दिया कि necrosis के केस में इन्फ्लामेशन होता है, ठीक है, एडजेसेंट सेल्स या एडजेसेंट टिश्यूज में नेक्रोस इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होता है, राइट। लेकिन जो आपका एपोप्टोसिस है, एपोप्टोसिस के केस में necrosis एब्सेंट होती है, सॉरी इन्फ्लामेशन एब्सेंट होता है, उसमें आपका इन्फ्लामेशन, इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स जनरेट नहीं होता है, क्लियर। तो ये कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं एपोप्टोसिस और necrosis में, राइट।